जैसा कि मैं एक पहले वीडियो बना चुका हूँ जिसमें मैंने समझाया था कि न्यूट्रल और अर्थ में क्या डिफरेंस होता है, और मुझे यह बताते हुए खुशी हो रही है कि उस वीडियो ने बहुत ही जल्द वन मिलियन व्यू अचीव कर लिए हैं। तभी से मेरे पास बहुत सारी रिक्वेस्ट आ रही थी कि Power Factor को समझाइए एनिमेशन के माध्यम से, तो मैं आज इस पर वीडियो लेकर आया हूँ और यह बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको समझने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। लेकिन फ्रेंड्स आई प्रॉमिस कि इस वीडियो को देखने के बाद मुझे नहीं लगता कि शायद ही कोई हो जो Power Factor को समझ ना पाए। तो चलिए इसको समझते हैं। वैसे सीधे सीधा कहा जाए तो Power Factor होता है वोल्टेज और करंट के बीच में जो फेज डिफरेंस होता है फाई, उसका कॉस। अब इसको डिटेल में समझने के लिए पहले हमें कुछ फंडामेंटल कॉन्सेप्ट्स को समझना पड़ेगा, जैसे generation of DC, generation of AC, resistive load with AC, inductive load with AC, capacitive load with AC and different value of power factor. और लास्ट में मैं इस वीडियो को कंक्लूड करूंगा। तो Power Factor को समझने के लिए सबसे पहले हम चलते हैं जनरेशन ऑफ डीसी पे। तो डीसी यानी डायरेक्ट करंट, तो यह डायरेक्ट करंट कैसे हमें मिलता है, उसके लिए हमारे पास ज़्यादातर जो दो सोर्स होते हैं, या तो हमें बैटरी से मिलता है या फिर सोलार सेल से। जो सोलार पैनल्स होते हैं उनमें जो छोटे-छोटे सेल्स होते हैं उनसे हमें डायरेक्ट वोल्टेज या डायरेक्ट करंट मिलता है। अब जैसे सोलार सेल की ही बात करें तो वो कैसे वर्क करता है। सबसे पहले तो सोलार सेल बिल्कुल डायोड की तरह होता है, इसमें ऊपर की तरफ एन टाइप लेयर होती है और नीचे पी टाइप लेयर। जब एन टाइप वेफर के ऊपर सनलाइट गिरती है तो उसमें जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो एनर्जाइज हो जाते हैं और वो सनलाइट से इतनी एनर्जी को गेन करने लगते हैं कि वो मटेरियल में एटम को छोड़कर कहीं भी घूमने लग जाते हैं। लेकिन वह नीचे की तरफ पी टाइप लेयर में अट्रैक्ट होकर नीचे चले जाते हैं, क्योंकि वहाँ पर पहले से ही इलेक्ट्रॉन की कमी होती है। जैसा कि हम जानते हैं पी टाइप मटेरियल में ज़्यादातर होल्स होते हैं। इस प्रक्रिया में फ्रेंड्स जो पी टाइप मटेरियल है इनमें इलेक्ट्रॉन का कंसंट्रेशन बढ़ जाता है, जबकि एन टाइप मटेरियल में इलेक्ट्रॉन का कंसंट्रेशन कम हो जाता है। तो कुल मिलाकर यहाँ पर एक चार्ज का सेपरेशन हो जाता है, नीचे नेगेटिव चार्ज ज़्यादा आ जाता है और ऊपर पॉजिटिव चार्ज बचा रह जाता है, और यानी कि हमें यहाँ पर पोटेंशियल डिफरेंस यानी कि वोल्टेज मिलता है, जो कि जब हम किसी लोड के अक्रॉस लगाते हैं तो उस लोड में से करंट फ्लो करता है और वह लोड अपना काम करता है। यानी कि अगर हम यहाँ पर बल्ब लगाएंगे तो वो बल्ब ग्लो करेगा। फ्रेंड्स जैसा कि हम देख सकते हैं यहाँ पर जो वोल्टेज मिल रहा है ऊपर की तरफ पॉजिटिव पोटेंशियल हमको मिल रहा है और नीचे की तरफ हमको नेगेटिव पोटेंशियल मिल रहा है। तो यह वोल्टेज अपना डायरेक्शन चेंज नहीं कर रहा है, यह हमेशा एक सा ही है, एक ही दिशा में बना रहता है और यह हमारा लोड है, इसमें से करंट हमेशा एक ही दिशा में फ्लो करता रहता है। हाँ, सनलाइट के कम ज़्यादा होने से यह वोल्टेज थोड़ा बहुत कम ज़्यादा हो सकता है और उसी पर ही करंट का फ्लो करना निर्भर होता है, तो वो भी थोड़ा बहुत कम ज़्यादा हो सकता है, लेकिन पूरी प्रक्रिया में यह कभी भी अपने डायरेक्शन को चेंज नहीं करता है। इसको हम बोलते हैं डायरेक्ट वोल्टेज और इस डायरेक्ट वोल्टेज की वजह से डायरेक्ट करंट फ्लो करता है। तो जैसे कि पावर की हम बात करें तो पावर या इस सर्किट में पावर कितनी होगी, वह सीधी सीधी होगी वोल्टेज और करंट के मल्टीप्लिकेशन के बराबर, यानी इस लोड को हम कितना वोल्टेज दे रहे हैं और उस वोल्टेज की वजह से इसमें कितना करंट फ्लो हो रहा है, इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन बराबर होता है पावर। फ्रेंड्स इसको यहाँ पर दूसरी तरीके से भी लिखा जा सकता है, जैसे कि हम जानते हैं वोल्टेज बराबर होता है आई आर.
ओम्स लॉ के अकॉर्डिंग। तो इसी तरीके से पावर को हम आई स्क्वायर आर के बराबर भी यहाँ लिख सकते हैं, या फिर हम अगर आई की वैल्यू पुट करें ओम्स लॉ के अकॉर्डिंग वी बाय आर, तो पावर की हमें एक और डेफिनेशन मिलेगी, पावर होगी वी स्क्वायर बाय आर। यहाँ पे आर जो है हमारे लोड का रेजिस्टेंस है। तो डीसी सर्किट में अगर हम बात करें तो पावर की वैल्यू सीधे सीधे वी आई के बराबर होती है, यानी वोल्टेज मल्टीप्लाइड बाय करंट। अब हम बात करें जनरेशन ऑफ एसी। वैसे तो दोस्तों आजकल पूरे विश्व में सोलार पैनल काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहे हैं, यह एक अच्छा विकल्प है इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करने के लिए, लेकिन आज भी पूरे विश्व में ज़्यादातर इलेक्ट्रिसिटी का जनरेशन एसी जनरेटर्स की हेल्प से करा जाता है। अब एसी जनरेटर्स में जो वोल्टेज होता है अल्टरनेटिंग नेचर का होता है। अब एसी जनरेटर्स में अल्टरनेटिंग वोल्टेज को प्रोड्यूस करने के लिए कॉइल को स्टेशनरी रखते हुए बीच में मैग्नेटिक फील्ड को घुमाया जाता है। ऐसा करने से जो कॉइल के सिरों पर जो वोल्टेज प्रोड्यूस होता है वह अल्टरनेटिंग नेचर का होता है। इसका मतलब पहले वह एक दिशा में अधिकतम होता है, फिर दूसरी दिशा में। अब इस सर्किट में करंट तो जब तक नहीं फ्लो करेगा जब तक सर्किट कंप्लीट नहीं होगी, यानी यह स्विच क्लोज नहीं होगा, और जैसे ही सर्किट कंप्लीट होगी अल्टरनेटिंग वोल्टेज की वजह से Alternating-current भी सर्किट में फ्लो करेगा और हमारा लोड वर्क करेगा। जैसा कि फ्रेंड्स, अगर अब हम यह अल्टरनेटिंग वोल्टेज किसी रेजिस्टिव लोड के अक्रॉस देंगे तो क्या होगा, अल्टरनेटिंग वोल्टेज की वजह से Alternating-current फ्लो करेगा और जैसे जैसे वोल्टेज वेरी करेगा उसी प्रकार से करंट भी वेरी करेगा। हम इस वेव फॉर्म में देख सकते हैं जब वोल्टेज मैक्सिमम था तो सर्किट में करंट भी मैक्सिमम होगा और उसी प्रकार से जब वोल्टेज जीरो हो जाएगा तो करंट भी सर्किट में फ्लो करना बंद हो जाएगा। लेकिन जब वोल्टेज अपना डायरेक्शन चेंज करेगा, यानी पहले यहाँ पॉजिटिव था और नीचे नेगेटिव, और फिर यहाँ पर ऊपर की तरफ नेगेटिव बनेगा और यहाँ पर पॉजिटिव, यानी वोल्टेज की डायरेक्शन चेंज हो जाएगा, तो करंट भी अपना डायरेक्शन चेंज कर लेगा। तो जैसे जैसे वोल्टेज वेरी करेगा वैसे वैसे करंट भी वेरी करेगा। अब हमने जैसा कि डीसी सिस्टम में देखा था पावर इज इक्वल्स टू होता है वोल्टेज और करंट का मल्टीप्लिकेशन, तो उस हिसाब से अगर हम यहाँ पर पावर को देखेंगे तो वो कुछ इस प्रकार से वेरी करेगी, यानी जब वोल्टेज और करंट की वैल्यू अधिकतम होगी तो पावर भी, शक्ति भी लोड को अधिकतम मिलेगी, और जब वोल्टेज और करंट दोनों की वैल्यू जीरो हो जाएगी तो लोड को पावर मिलना भी जीरो हो जाएगी। इसी प्रकार से यहाँ पर वोल्टेज और करंट दोनों की वैल्यू नेगेटिव है, लेकिन दो नेगेटिव क्वांटिटी का मल्टीप्लिकेशन पॉजिटिव ही होता है, तो पावर यहाँ पर भी पॉजिटिव आएगी और इस पोजीशन में जो लोड को पावर मिल रही होगी वह अधिकतम होगी। तो जो लोड को पावर मिल रही है, शक्ति मिल रही है, वो कुछ इस प्रकार से वेरी कर रही है। और अगर हम एक लंबे ड्यूरेशन की बात करें तो इस पावर का एवरेज यहाँ कहीं आएगा जो कि हमारे लोड को मिलेगा। तो यह तो था रेजिस्टिव लोड विथ एसी, मतलब जब हमारा लोड रेजिस्टिव नेचर का होता है और हम उसको एसी सप्लाई देते हैं तब वोल्टेज, करंट और पावर का यह बिहेवियर होता है। और इस केस में भी हम बोल सकते हैं जो पावर होगी वो होगी वोल्टेज और करंट के मल्टीप्लिकेशन के बराबर। लेकिन दोस्तों वास्तव में जो ज़्यादातर लोड होते हैं, चाहे वह हमारे घर घर के लोड हों जैसे वॉशिंग मशीन, फ़ैन, या फिर हम इंडस्ट्रियल लोड की बात करें जहाँ पे बहुत सारी मोटर लगी होती है मशीन्स के अंदर, तो उन सारे लोड्स के अंदर हम देखेंगे कि वाइंडिंग्स अक्सर होती है। तो यानी ज़्यादातर जो लोड एग्जिस्ट करते हैं प्रैक्टिकली उन सारे लोड में रेजिस्टेंस के साथ साथ इंडक्टेंस भी होता है, यानी हम उन लोड को इंडक्टिव लोड बोल सकते हैं। जब इस प्रकार के लोड को अल्टरनेटिंग वोल्टेज दिया जाता है तब क्या होता है दोस्तों, क्योंकि क्योंकि इंडक्टर में वह प्रॉपर्टी होती है कि वो करंट के चेंजेस को अपोज कर सकता है, इसकी वजह से सर्किट में करंट और वोल्टेज के बीच में फेज डिफरेंस आ जाता है और करंट इस प्रक्रिया में पीछे रह जाता है। इसका मतलब क्या है, पहले वोल्टेज मैक्सिमम हो जाता है, उसके कुछ टाइम बाद करंट अपने मैक्सिमम मैग्नीट्यूड को अचीव कर पाता है और वोल्टेज जीरो हो जाता है, लेकिन उस वक्त करंट फ्लो कर रहा होता है, वो उसके थोड़ी देर बाद जीरो होता है। यही प्रक्रिया आगे तक कंटिन्यू होती है। जैसा कि हम इस एनिमेशन क्लिप में देख सकते हैं कि पहले वोल्टेज आगे आगे चल रहा है और करंट थोड़ा सा पीछे चल रहा है, यानी इस प्रक्रिया में करंट हम हमारे वोल्टेज से पीछे रह जाता है। अब अगर हम वही P is equals to V I यहाँ पर यूज़ करेंगे पावर को फाइंड करने के लिए, तो हम देखेंगे कि यहाँ तक तो वोल्टेज और करंट दोनों की वैल्यू पॉजिटिव है, तो पावर की वैल्यू भी पॉजिटिव आएगी। यहाँ पर करंट की वैल्यू तो कुछ ना कुछ है, लेकिन वोल्टेज की वैल्यू क्या हो चुकी है, ज़ीरो हो चुकी है, तो यहाँ पे पावर क्या आएगी, ज़ीरो आएगी। अब हम यहाँ पर कैलकुलेट करेंगे, ध्यान से देखिएगा, तो करंट की वैल्यू तो पॉजिटिव है लेकिन वोल्टेज की वैल्यू नेगेटिव है, तो यहाँ पर पावर की वैल्यू क्या आएगी, नेगेटिव आएगी। फ्रेंड्स, क्या पावर नेगेटिव हो सकती है? यहाँ पर पावर नेगेटिव होने का मतलब यह है कि जो हमारा लोड है यह उल्टा सोर्स को पावर दे रहा है, उल्टा सोर्स को शक्ति दे रहा है। तो हम देख सकते हैं कि थोड़ा सा करंट के पीछे रह जाने की वजह से कुछ कुछ समय के लिए पावर लोड में स्टोर होकर रिटर्न आ रही है। अब हम इस पावर का एवरेज निकालेंगे दोस्तों, तो ये पिछले केस से एवरेज पावर जो हमारी आएगी वह कम आएगी, मतलब इस बार हमारे लोड को एवरेज पावर कम मिलेगी क्योंकि उसका कुछ पार्ट लोड में स्टोर हो रहा है और वह रिटर्न आ जा रहा है। तो यह तो बात रही इंडक्टिव लोड की, जिसमें वोल्टेज, करंट और पावर का बिहेवियर कुछ इस प्रकार से होता है। इसी प्रकार से कुछ लोड ऐसे भी होते हैं जिनका बिहेवियर थोड़ा सा कैपेसिटिव होता है, मतलब उनमें रेजिस्टेंस भी होता है और थोड़ा बहुत कैपेसिटेंस भी होता है। वैसे तो प्रैक्टिकली इस प्रकार के लोड बहुत कम होते हैं, इंडस्ट्री में कुछ लोड ऐसे हो सकते हैं जो कैपेसिटिव नेचर के होते हैं। अब इनमें क्या होता है, कैपेसिटर वोल्टेज के चेंज को अपोज करता है, इसका मतलब इस प्रकार के लोड में वोल्टेज पीछे रह जाता है। पहले करंट एक दिशा में अधिकतम होता है, फिर उसके कुछ देर बाद वोल्टेज उसी दिशा में मैक्सिमम होता है, फिर पहले करंट जीरो हो जाता है और कुछ देर बाद वोल्टेज जीरो होता है। तो इस प्रक्रिया में वोल्टेज पीछे रह जा रहा है और करंट आगे रह जा रहा है। इस एनिमेशन क्लिप में आप देख सकते हैं कैपेसिटिव लोड के केस में वोल्टेज पीछे रह जाता है और करंट आगे चलता है।
और अगर हम पावर की बात करेंगे तो वह भी यहाँ से यहाँ तक पॉजिटिव आएगी और यहाँ पर भले ही वोल्टेज पॉजिटिव है लेकिन करंट की वैल्यू नेगेटिव है तो यहाँ पर पावर नेगेटिव आएगी। इसका मतलब यहाँ पर भी पावर लोड में स्टोर होकर सोर्स को कुछ पार्ट उसका रिटर्न मिलेगा। तो अब इस केस में भी मैं एवरेज पावर की बात करूँ तो अगर सिंपल रेजिस्टिव लोड से इसको कंपेयर करें तो एवरेज पावर यहाँ पर कम होगी, क्योंकि कुछ ना कुछ पार्ट, कुछ ना कुछ पावर का पार्ट रिटर्न आ रहा है। तो यह जो एवरेज पावर कम हो जा रही है और यह पावर रिटर्न आ रही है, इसका अकाउंट इसको मैथमेटिकली कैसे रिप्रेजेंट करा जा सकता है? इसको रिप्रेजेंट करा जा सकता है कॉस फाई से। तो किसी अल्टरनेटिंग सिस्टम में, एसी सिस्टम में एक्चुअल पावर क्या होती है? एक्चुअल पावर होती है वी आई कॉस फाई। जैसे हम यहाँ पर देख सकते हैं different value of power factor. जब हमारा लोड सिंपल रेजिस्टिव नेचर का होगा तब वोल्टेज और करंट के बीच में कोई फेज डिफरेंस नहीं होगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं वोल्टेज और करंट के बीच में कोई फेज डिफरेंस नहीं है, दोनों एक साथ ऑसिलेट कर रहे हैं। तो यहाँ पर पावर बराबर क्या होगा? वोल्टेज मल्टीप्लाइड बाय करंट और कॉस ज़ीरो डिग्री, क्योंकि वोल्टेज और करंट के बीच में कोई फेज डिफरेंस नहीं है। और कॉस ज़ीरो डिग्री होता है वन, यानी पावर सीधा सीधा बराबर होगा वोल्टेज मल्टीप्लाइड बाय करंट। अब उसी प्रकार से अगर हमारे पास प्योर इंडक्टिव लोड हो, pure inductive load actual world में एग्जिस्ट नहीं करते, फिर भी थ्योरेटिकली देखा जाए तो प्योर इंडक्टिव लोड में करंट वोल्टेज से बिल्कुल 90 डिग्री पीछे रह जाएगा। 90 डिग्री पीछे रहने का मतलब वोल्टेज ज़ीरो होगा उस वक्त करंट अपनी मैक्सिमम वैल्यू पे होगा, और जब करंट ज़ीरो होगा उस वक्त वोल्टेज अपनी मैक्सिमम वैल्यू पर होगा। इस प्रक्रिया में अगर हम पावर को देखें तो पावर कुछ इस प्रकार से फ्लक्चुएट करेगी सोर्स और लोड के बीच में, यानी पहले जितनी पावर सोर्स द्वारा लोड को मिलेगी उतनी सेम पावर लोड से वापस लौट कर आ जाएगी, यानी एवरेज पावर होगी ज़ीरो। और जैसा मैथमेटिकली पावर यहाँ पर ज़ीरो होगी क्योंकि यहाँ पर 90 डिग्री का फेज डिफरेंस आ गया है और कॉस 90 होता है ज़ीरो। इसी प्रकार से अगर प्योर कैपेसिटिव लोड हो, मतलब करंट आगे रहो और वोल्टेज पीछे रह जाए, इस केस में भी एवरेज पावर ज़ीरो आएगी क्योंकि यहाँ पर यहाँ पर थीटा जो है वोल्टेज और करंट के बीच का फेज डिफरेंस 90 डिग्री होगा, लीडिंग प्रकार का होगा, यानी यानी करंट लीड करेगा। इस केस में कॉस 90 डिग्री क्या होगा? ज़ीरो, यानी यहाँ पर पावर ज़ीरो होगी। लेकिन वास्तव में प्योर इंडक्टिव या प्योर रेजिस्टिव के लोड एग्जिस्ट नहीं करते हैं। ज़्यादातर जो लोड होते हैं वो रेजिस्टिव प्लस इंडक्टिव नेचर के होते हैं। करंट वोल्टेज से पीछे रहेगा यानी लैग करेगा और यह ज़ीरो डिग्री से 90 डिग्री के बीच में कुछ भी एंगल हो सकता है। तो इस केस में P is equals to V I cos theta होगा या कॉस फाई होगा। और कुछ load resistive plus capacitive nature के लोड होते हैं जिन्हें आर सी लोड बोलते हैं, जिनमें करंट लीड करेगा, करंट वोल्टेज से आगे रहेगा और कितने एंगल से लीड कर सकता है, या 0 डिग्री से 90 डिग्री के बीच में कोई भी एंगल हो सकता है। इस केस में जो पावर होगी वो again V I cos phi होगी, यानी एसी सिस्टम में जो पावर होती है उसको एक्चुअल इस रिलेशन से दिया जा सकता है P is equals to V I cos phi. और यह कॉस फाई हमें बताता है कि वास्तव में यूज़फुल पावर कितनी होगी, जो कि 0 से लेके 1 तक वेरी कर सकता है। इस एक क्लिप के अंदर आप देख सकते हैं जैसे जैसे वोल्टेज और करंट के बीच में फेज़ डिफरेंस आता है वैसे वैसे पावर किस प्रकार से चेंज होती है 0 से 90 डिग्री तक। ये देखिए, जब फेज़ डिफरेंस 90 डिग्री का हो जाता है तो एवरेज पावर 0 हो जाती है, जितनी पॉजिटिव में होती है उतनी ही नेगेटिव में, और वैसे ही फेज़ डिफरेंस कम होते होते 0 होता है तो एवरेज पावर मैक्सिमम होती है। तो फ्रेंड्स फाइनली यह कंक्लूजन है कि एसी सिस्टम में पावर जो होती है वह बराबर होती है वी आई कॉस फाई, और कॉस फाई होता है Power Factor, जो हमको यह बताता है कि कितनी पावर वास्तव में यूज़ होगी, इसी को बोलते हैं Power Factor. तो यह Power Factor की वैल्यू एक्चुअल वर्ल्ड में जितने भी लोड हैं ये एग्जैक्टली 1 तो नहीं हो पाती है, क्योंकि जैसा कि मैंने बताया ज़्यादातर लोड प्योर रेजिस्टिव नहीं होते हैं, थोड़ा सा इंडक्टिव नेचर भी उनमें होता है। कॉस फाई की वैल्यू 1 से थोड़ी कम ही होती है, 0.97 या 0.98 के आसपास। और अगर सर्किट अच्छी तरीके से डिज़ाइन नहीं है, प्रॉपर डिज़ाइन नहीं है, तो उस केस में Power Factor की वैल्यू और भी ज़्यादा कम हो सकती है। इसका एक यह मतलब भी है, एसी सिस्टम में सर्किट अपनी क्षमता का पूरा 100% कभी नहीं दे पाती है, वह 98 से लेकर 97% तक ही आउटपुट जनरेट कर पाती है। आप इस पूरे घटनाक्रम को एक मैकेनिकल सिस्टम की एनालॉगी से समझ सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं जब सिस्टम में कोई एनर्जी स्टोरिंग एलिमेंट नहीं लगा है तो हमें मोशन पूरा मिल रहा है, जबकि अगर उसी सिस्टम में यहाँ पर कोई एनर्जी स्टोरिंग एलिमेंट लगा हो जैसे कि एक स्प्रिंग, तब हमें व्हीकल का मोशन पूरी तरीके से नहीं मिलेगा, क्योंकि कुछ पावर का पार्ट स्टोर होगा और वह रिटर्न आ जाएगा। तो फ्रेंड्स यह था Power Factor के बारे में। आई होप अब आप लोग समझ चुके होंगे कि Power Factor क्या होता है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो फ्रेंड्स इसे लाइक करें और शेयर करना ना भूलें, और अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना करा हो तो आप इसे सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। Thank you so much.